तो दोस्तों, आज दिसंबर की एक तारीख है और आज का जो ये वीडियो है बहुत ही खुशबूदार पौधे पर है। इसे मैं कह सकता हूँ कि भारत में से जितने भी खुशबूदार पौधे रहते हैं उनमें से एक पौधे पर है। आज हम रात की रानी या नाइट क्वीन जैस्मिन के बारे में बात करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा किस तरह से इस पौधे से हैवी फ्लावरिंग ली जाती है, किस तरह से इसको खाद पानी दिया जाता है। दूसरा, बहुत सी धारणाएं बनी हुई हैं इस पौधे के बारे में कि ये जो प्लांट है इस पर सांप आते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है ये भी आज की वीडियो में शेयर करूंगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस पौधे में सारी जानकारी। तो ये देखिए दोस्तों, मेरा ये रात रानी या नाइट जैस्मिन का पौधा है। ये जो आप प्लांट देख रहे हैं लगभग पिछले एक साल से है मेरे पास और इस तरह से इसको 10 इंच के मिट्टी के गमले में ग्रो किया गया है। इस पौधे को सबसे खुशबूदार पौधा कहा गया है और नाइट जैस्मिन बोला जाता है। इसका रीज़न है क्योंकि इसके जो फ्लावर्स हैं वो रात के समय खिलते हैं। इस समय सुबह का समय और आप नोटिस करेंगे इसके जो फ्लावर्स हैं, हालांकि ये प्रॉपर फ्लावर की तरह नहीं रहते, लेकिन सुबह के समय ये बंद होने लगते हैं। इस तरह से इन फ्लावर्स में जो माउथ है वो बनता है और बहुत ज़्यादा रात के समय ये खुशबू को फैला देता है। इस प्लांट का फ्लावरिंग सीज़न या ग्रोइंग सीज़न कह सकता हूँ कि मानसून के बाद स्टार्ट होता है। एक्चुअल में ये परमानेंट पौधा है, हार्डी प्लांट है। गर्मी का सीज़न इसको बहुत पसंद रहता है, गर्मी में ये ढेरों फूल देता है, लेकिन सही जो फ्लावरिंग सीज़न इसका रहता है वो मानसून के बाद स्टार्ट होता है। मानसून के समय आप नोटिस करेंगे आपका जो ये पौधा रहता है ये बहुत तेज़ी से ग्रोथ करना स्टार्ट करता है। अभी क्योंकि सर्दी की शुरुआत हुई है और आने वाला जो समय है वो बहुत ज़्यादा ठंड का मौसम रहेगा, बहुत ज़्यादा जब सर्दी का मौसम रहता है तो इस पौधे को पसंद नहीं रहता। उस समय ये जो प्लांट है ये रेस्ट या डोरमेंसी में चला जाता है। जैसे कि आपने वीडियो की स्टार्टिंग में मेरी जैकेट से ही नोटिस किया कि सर्दी अभी शुरुआत पर है, तो इसलिए ये पौधे में अभी भी जो फ्लावरिंग है बहुत अच्छे से चल रही है। अगर आपके एरिया में टेम्परेचर मॉडरेट रहता है, नॉर्मल क्लाइमेट रहता है, तो लगभग ये सारा साल फ्लावरिंग करेगा। लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी, जब बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, टेम्परेचर 40-45 डिग्री से भी अबव चला जाता है, तो उस समय पर थोड़ा सा ये फ्लावरिंग कम करता है या इसकी ग्रोथ जो है वो नॉर्मल रहती है। और इसी तरह सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा जब टेम्परेचर 10 डिग्री से नीचे जाता है तब भी ये पौधा थोड़ा सा रेस्ट पर रहता है। इन पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए एक जो बहुत ज़रूरी चीज़ रहती है वो रहता है सॉइल मीडिया। इन पौधों का रीपॉटिंग का सही समय मानसून का टाइम रहता है। मानसून में आप इनकी हालांकि कटिंग्स भी ग्रो कर सकते हैं और इनको नर्सरी से लाकर रिपोर्ट भी कर सकते हैं। नर्सरी की अगर बात हुई ही है तो नर्सरी प्राइस की अगर बात करें, ये जो पौधे रहते हैं ये थोड़े से कम दाम में रहते हैं क्योंकि ये कटिंग से ईजिली प्रोपोगेट कर जाते हैं। इनके प्राइजेस नर्सरीज पर आपको लेस देन फिफ्टी, पचास रुपये से कम में ईजिली अवेलेबल रहेंगे। ये जो प्लांट है ये जब मैं लेकर आया था तो थर्टी रुपीज़ में, तीस रुपये में लेकर आया था। सॉइल मीडिया को शेयर करने से पहले जो बात मैंने स्टार्टिंग में बोली थी, क्या इन पौधों पर सांप आते हैं, क्या ये स्नेक्स को अट्रैक्ट करता है, तो बिल्कुल ये केवल एक धारणा है, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। या ये कह सकते हैं जब पुराना समय था तब जो विलेजेस थे वो ज़्यादा थे, गाँव वाली जगह ज़्यादा थी, कच्ची ज़मीन ज़्यादा रहती थी, तो उस समय स्नेक्स बहुत ज़्यादा होते थे, तो वो किसी भी जगह पहुंच जाता है। लेकिन जैसे जैसे अब जो विलेजेस हैं वो सिटीज़ में डेवलप हुए हैं, तो मोस्टली जो जगह है वो पक्की रहती है, स्नेक्स बहुत ज़्यादा निकल कर नहीं आते। तो इन प्लांट्स पर आपको ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आएगा। आप बिना किसी झिझक के इन पौधों को अपने घर में ग्रो कीजिएगा। सॉइल मीडिया में इन प्लांट्स को वेल ड्रेन्ड सॉइल, लेकिन जो मॉइस्चर को होल्ड करे ऐसी मिट्टी दीजिएगा। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा कोकोपीट और एक हिस्सा रेत या सैंड का इस्तेमाल कीजिए। इस सॉइल मिक्स में ये पौधे बहुत तेज़ी से ग्रोथ करते हैं और अच्छे से ग्रोथ करते हैं। हालांकि इन प्लांट्स की जो पतली या थिन कटिंग्स रहती हैं वो बहुत अच्छे से ग्रो कर जाती हैं, ख़ास तौर पर मानसून के सीज़न में। लेकिन फिर भी अगर आप इनका अच्छा ग्रोइंग रेट चाहते हैं, कटिंग्स को अच्छे से डेवलप करना चाहते हैं, तो इनकी थोड़ी सी सेमी हार्डवुड या थिक कटिंग्स को ग्रो कीजिए। जैसे पेंसिल टाइप जो थिक कटिंग्स रहती हैं, उनका जो रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छे से निकल कर आता है। ज़मीन पर लगाने में ये जो पौधे हैं एक पेड़ की तरह डेवलप होते हैं, लेकिन आप अगर इनको गमले में ग्रो कर रहे हैं तो इनकी आपको रेगुलर कटिंग प्रूनिंग करनी होगी, इनको अच्छी शेप में मेंटेन करने के लिए। तो साल में एक से दो बार इनकी कटिंग या प्रूनिंग की जा सकती है, एक फरवरी मार्च के मौसम में जब इनका रेस्ट के बाद ग्रोइंग सीज़न स्टार्ट होता है, और दूसरा मानसून से जस्ट पहले। तो इस तरह से इनकी जो कटिंग प्रूनिंग है वो की जाती है, इनको अच्छी शेप देने के लिए, इनकी मल्टीपल ब्रांचेस लेने के लिए। चलिए अब लास्ट में बात करते हैं fertilizer के बारे में। fertilizer कौन सा फीड करना इनको सही रहता है जिससे इस तरह से हैवी फ्लावरिंग मिले। तो मैंने पहले भी बहुत बार आपके साथ वीडियोस में शेयर किया है, जो ये फ्लावरिंग प्लांट रहते हैं इनको जो भी आप fertilizer फीड कीजिए उसमें थोड़ा सा नाइट्रोजन कंटेंट जो है वो हाई रहना चाहिए, पोटेशियम हाई रहना चाहिए, क्योंकि जो पोटेशियम है वो फ्लावरिंग को बूस्ट करता है और नाइट्रोजन नाइट्रोजन जो है वो ग्रोथ को या ग्रीनरी को। और जो फॉस्फोरस है वो मल्टीपल शूट्स को बूस्ट करता है, तो इसलिए जो फॉस्फोरस है वो मीडियम क्वांटिटी में कह लीजिए कि एनपीके की अगर रेशो की बात करूं तो दो हिस्से जो है वो नाइट्रोजन, एक हिस्सा जो है वो फॉस्फोरस और दो हिस्से जो है वो पोटेशियम। इस तरह से अगर आप फॉस्फोरस का विकल्प चाहते हैं तो फॉस्फोरस के लिए आप बोन मिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नाइट्रोजन के लिए अगर आप चाहते हैं तो वर्मी कंपोस्ट का, वर्मी कंपोस्ट, काउडंग मैन्योर जो भी आपके पास अवेलेबल रहे, डीकम्पोज्ड होनी चाहिए। और तीसरा बनाना पील जो लिक्विड fertilizer रहता है या dry banana peels, dry banana peels को आप इसमें इसकी मिट्टी में दबा दीजिए, उनको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए, उससे ये पौधे बहुत अच्छे से हैवी फ्लावरिंग करते हैं। अगर आप केमिकल का यूज़ करना चाहते हैं तो केमिकल के तौर पर आ, कह सकता हूँ कि तेरह जीरो पैंतालीस एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस ईज़िली जो है वो नर्सरीज पर अवेलेबल रहती है, उसका आप दस दिन में एक बार स्प्रे कीजिएगा। तो बस दोस्तों ये थी इस प्लांट की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर की। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.